गुड मॉर्निंग एवरिवन तो एक नया दिन फिर से स्टार्ट हो चुका है और मैं आ गई हूँ मेरे किचन में तो चलिए आज कुछ स्पेस्चल बनाते हैं तो आज मैं बनाने वाली हूँ हम गुजरातियों की फेवरिट डिश तो आज हम बनाएंगे डाल टोकली डाल टोकली एवरि संडे 70-80% कुजरातियों की गर्मे बनती होगी क्योंकि संडे सब को छुट्टी होती है और सब गर्पे होते हैं और ये डाल टोकली गर्मा गरमी खाई जाती है इसे टिफिन में हम नहीं ले जा सकते क्योंकि ठंडी हो जाएगी तो जम जाएगी इसलिए इससे गर्मा गरमी खाया जाता है तो चलिए बनाते हैं डाल टोकली बनाने के लिए हमें यहाँ पे चाहिए तूबर की डाल रेगुलर हम जितनी डाल लेते हैं उससे थोड़ी सी कम लेंगे तो यहाँ पर मैंने 1 फूर्थ कप जितनी तूर डाल ली है एचुली मैं डेली 1 कप लेती हूँ लेकिन 25 परसन मैंने कम ली है मतलब के 1 फूर्थ कप ली है और उसे पीगने के लिए छोड़ दिया है डाल डोकली के साथ चावल खाया जाता है तो यहाँ पर मैंने चावल भी ले लिये हैं और उन्हें अच्छे से दो के भीगने के लिए छोड़ दिया है और अब मैं दोलूंगी डाल तो दाल थूड़ी से भीग जाएगी तो फटा फट से दूल जाएगी इसलिए मैं पहले दाल को भीगोके रख देती हूँ दाल को भी मैंने दोसे तीन बार अच्छे से धो लिया है और अब इसके अंदर डाल दिया है एक से डेज ग्लास पानी और अब मैं लेके आ गई हूँ फ्रेज से टमाटर यहां पर मैंने दो टमाटर लिये हैं और टमाटर को मैं काट लूँगी तो इससे बहुत मोटा नहीं काटना है मतलब कि एक दम बारिक भी नहीं चाहिए और बहुत ही बड़ा भी नहीं काटना है मिडियम साइज का हमें से कट कर लेना है तो चलिए दोनों टमाटर को मैंने कट कर लिया है और ये टमाटर को हम डाल देंगे दाल के अंदर तुकि दाल के अंदर ये टमाटर पक जाएंगे तो एकदम सॉफ्ट हो जाएंगे और उसका टेस्ट भी बहुत ही बढ़ी आएगा अब दाल के अंदर मैंने डाल दिया है एक चमच बर के नमक, एक चमच हल्दी और आदा चमच बर के मैंने इसके अंदर हिंग डाली है यहां पर हिंग एड़ करने से दाल में बहुत ही बड़ी फ्लेवर आता है तो चलिए अब दाल और चावल दोनों को हम कुप करने के लिए छोड देते हैं मैंने मीडियम फ्लेम रख दिया है और अब यहां ढोकली के लिए आटा गुंत लेते हैं तो यहां पर मैंने बारिक वाल आटा लिया है जिससे हम रोटिया बनाते हैं दो कटोनी परके आटा ले लिया है उसके अंदर डाल दिया है 1 चमच निक्स हर्दी 1 चमच मु dough क्वडर 1 चमच नी धनिया जीररा पाउडर और 6 चमच नी फरकी अजमाइन दाल दिया है और आप 2-3 चमच नी नाल दिया तेल और अब इन सब को अच्छी से mix कर लेना है यहाँ पे आप कसूरी मेथी भी add कर सकते हो यहाँ पे मैंने थोड़ी सी धन्यापति डाली है यहाँ पे आप कसूरी मेथी या फिर जो मेथी की भाजी आती है वो भी add कर सकते हो और अब थोड़ा-थोड़ा पानी डालके मैंने आठा गूत लिया है यहाँ पे हमें आठा थोड़ा सक्त रखना है मतलब कि पराठे का आठा जो हम गूते हैं पराठे के लिए उससे थोड़ा सक्त होना चाहिए तो चलिए डाल और चावल भी पक गए हैं और अब मैं फ्रिस से लेके आ गई थोड़ी सी मिर्च तो यहाँ पर मैंने तीन सी चार मिर्च ले ली है और इन्हें बारिक चौप कर लिया है मिर्च में इस सरा बीच में से एक कट लगा देंगे तो ऐसा करने से मिर्च हमारी एकदम बारिक चौप हो जाएगी तो चली मिर्च भी मैंने कट कर ली है और अब दाल को देख लेते हैं तो दाल भी अच्छे से पक गई है और अब इसे विसकर से थोड़ी सी विसकर लेते हैं इसके अंदर आप ब्लेंडर भी चला सकते हो तो ऐसा करने से दाल एकदम महीं पिस जाएगी लेकिन मुझे थोड़ी सी दरदरी दाल पसंद है तो मैं इसे विसकर से विसकर लेती हूँ और अब दाल के अंदर डाल देंगे पानी तो यहाँ पर मैंने दो से धाई गलासीता पानी डाल दिया है दाल में थोड़ा सा पानी जादा रहेगा तो चलिए यहाँ पर दोकली के आटे ने भी रेस्ट कर लिया है तो अब इस से हम बना लेते हैं धोकली तो डोकली बनाने के लिए यहाँ पेड़े बना लिये हैं आटे के और थोड़े से बड़े रखेंगे क्योंकि यहां पे हमें बड़ी सी रोटी बेलनी है पेड़े को हम सुखे अर्टे में लपेट के उसे बेल लेंगे तो यहां पे ढोगली को हमें एकदम पटला नहीं बेलना है थोड़ी सी मोटी रखेंगे मतलब कि बहुत ज़्यादा मोटी भी नहीं मीडियम हम उसे बेल लेंगे अगर हम ढोगली को जादा पटला बेल लेंगे तो अबर कुख हो जाएगी और उसका टेक्षर बराबन नहीं आएगा और अगर मोटी रखेंगे तो कच्छी रह जाएगी तो इसे मीडियम ही बेलना है मैं आपको अभी दिखाती हूँ कि इसे कैसा बेलना है और आज हवा थोड़ी सी जादा चल रही है तो मैंने बारी मतलब के विंडो बन कर दी है तो यह देखिए इतना हमें इसे बेल लेना है बहुत मोटी भी नहीं है और बहुत पतली भी नहीं है तो चलिए अब ढोकली कट कर लेते हैं तो यहां आप अपने requirement के हिसाब से इसे कट कर सकते हूँ मतलब कि आपको जितने बड़े pieces चाहिए चोटे चाहिए वैसे आप उसे कट कर सकते हूँ तो यहां पे मैं चोटे-चोटे pieces में उसे कट कर रही हूँ यहां पे हमारी दाल भी अच्छे से उबल गई है दाल में अच्छा सा उबल आ जाए तब ही हम ढोकली को इसके अंदर add करेंगे अगर पहले ही add कर देंगे तो ढोकली नीचे से चिपकने लगेगी तो यह रिखे सारे डोकली को मैंने डाल दिया है डाल के अंदर अगर आपका आठा थोड़ा सा गीला होगा तो आपकी डोकली एक दूसरे के साथ चिपक जाएगी तो अगर आठा आपका थोड़ा सा गीला हो गया है तो आप क्या करें धोकली को जब बे ले और उसे कट करें तो कट करके उसके उपर थोड़ा सा सूखा आटा छिड़क ले और फिर उसको अलग से बाउल में निकाल ले तो ऐसा करने से धोकली एक दूसरे के साथ बिलकुल नहीं चिपकेगी अब एकदम low flame पे धोकली को हम पकने देंगे फांसे दस मेत में धोकली अच्छे से पक जाएगी तो धोकली पक रही है तब तक हम बना लेते हैं पराठे तो धोकली का जो आटा बज़ गया था उससे में ये पराठे बना रही हूँ ये पराटे टेस्ट में बहुत ही बढ़या लगते हैं इसलिए मैं ढोकली का आटा थोड़ा सा जादा ही गुन लेती हूँ क्योंकि मेरे गर में ये पराटे सबको बहुत ही पसंद है इसे आप गुर, दही, चाय, आचार किसी के साथ दे आप खा सकते हो बहुत ही टेस्टी लगते हैं इस पराटे को भी हम थोड़ा सा मीडियम ही बेल लेंगे जिस तरह हमने डोकली के लिए बेला था उसी तरह मीडियम बेल लेना है लेकिन साइज थोड़ा सा हम चोटा रखेंगे डोकली के जितना बड़ा नहीं बेल लेंगे और इसे मीडियम फ्लेम पे हम सेख लेंगे तो इस तरह सारे पराटे को मैंने रेडि कर लिया है तो फटा-फट से पराटे बन जाते हैं तो चलिए पराटे भी रेडि है यहां पे हमारे डोकली भी पक गई होगी तो चेक कर लेते हैं तो इस तरह एक डोकली को ले लेना है और उसे बीच में से कट कर लेना है चाकू से तो अगर एजिली कट हो रही है तो समझ लेना है कि हमारे डोकली पक गई है अगर आपको गूड नहीं पसंद है तो आप उसे स्किप भी कर सकते हो तो चलिए अब दाल में छोग लगाने की तेयारी कर लेते हैं तो यहां पर मैंने थोड़े से कड़े मसाले निकाल लिये हैं एक तेज पत्ता एक लाल सुखी मिर्च एक चुड़ा टुगडा दाल चीनी और एक मैंने ले लिया है चकरे फूल और थोड़े से मैंने ले लिया है कड़ी पत्ते 5-7 और अब पराठे भी ठंडे हो चुके हैं तो मैंने उन्हें रख लिया है कैसरोल में यहां पर मैंने ले लिया है एक वगारिया उसके अंदर दाल दिया है एक चमजबर के तेल एक तो यह प्रोसेस को हमें थोड़ा सा जल्दी करना होगा तो यह देखे दाल में हमने छोक लगा दिया है और उसका कलर कितना बड़ी यह लग रहा है चले पुसे टेस्ट कर लेते हैं तो हमें तो यहां पर मुझे थोड़ा सा नमक कम लग रहा था तो मेने नमक अड़ किया है और एक कुर्द करें हमाने डाल डाल दिया है तो नमम का रस ढ़्रत okla के जरूर बताना मिलते हैं जल्दी नेक्स रेसिपी के साथ अब तक के लिए बाई जैशी करशना